मन्जबे उपस्रीट तार्म जनाफ तारेकर्मर्व साथ, सुकेंदर रॉय जी अभी निकल गया है, कॉमिनेटर राजा, बाबुलाल महरांड जी, बीर सिंग जी, प्रकाशम बेटकर भी, जेन चौधरी जी, दानिश अली और अनेक निता जो यहां पे बैठे हुए हैं मन्ज सब को भी, क्योंगी तीन माईने पहले शारज जी और हम यही सोचने थे कि किस तरीके से कुछ बात को आगे बढ़ा है, हमने उनसे अगरे टिया कि आप नेतर तो लीजिए, और आपके आधार पर एक सैसी सम्मेलर बुलाईए, जहां पर सब राजदेदिक पाटिया इकटा होंगी, और ये बात तीन मेने से चल देए से, तो इसके साथ कोई जुडाव नहीं है, जो आज कल में कुछ वदलाव जो आई है, उसके साथ, आज जो एकर्वेंशन जो हो रहा है, और उस समय है, जब तैह हुआ था कि सत्रा तारिक को होगी, तो शेर जी हमसे कह रहे थे है हो रहा है, बाहर भी साती है, तो आज किसी लोगों को जुटाने की जरुरत नहीं है, जो भारतवासी है, जो देश बक्त है, वो अपने आप आज निकल कर आ रहा है सड़कों पे, वो नारा जब मेरे बच्पन से हम सुनते आएं, हिंदू, मुसलिम, सिक, इसाई, भारत के चार सिपाही है, और ये सिपाही आज उतर रहे सड़क पर, और हम लोग सब इस भारत के सिपाही है, इस सांजी विरासत के सिपाही है, इसको बचाना है, आज सवाल किसी चुनाओ का देए, उससे भी बड़ी सवाल है, बड़ा सवाल है कि क्या ये चरित्र हमारे भारत का, जो हमने हासिल किया बड़ी लंबी स्वत्मता अंदुलन की लड़ाई में सैक्रो शहीद हो गए क्या इस चरीट को इस साजी विराश्त को हम क्या बचा पाएंगे की नहीं आज वो चुनौती हमारे सामने आगे और उस चुनौती के साथ बहुत कुछ बाते हुई यह दराना नहीं चाहता हूँ मैं चुनौती दे साथ एक बहुत ही बहुत ही एक गंबीर बात हमारे प्रदानमंदी में होदे कह गया है जब भारत छोड़ो आंदुलन का 45 सालगिरा मना रेते पार्लिमेंट में उन्होंने कह जिया कि 1947 से 1942 से 1947 तक जो पांच साल का जो प्रगती हुई है देश की आजादी के लिए उसी तरीके की प्रगती आज भी होनी है 1917 से 1922 तक अब इसके अंदर एक खतरनाग बात है 1942 से 1947 तक आजादी तो जरूर हासल की हमने लेकिन देश का बढ़ा